दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ही छोटी और बहुत ही कमाल का होने वाला है। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हम कहीं भी टच कर रहे हैं तो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आप जहां भी अपने स्क्रीन पर टच करें वो दिखाई दे, तो सिंपल इस सेटिंग्स को ऑन करने के लिए जाए आप अपने स्मार्टफोन की सेटिंग्स में। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक अबाउट फ़ोन का ऑप्शन दिखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन ऑप्शन दिखने को मिलेगा। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसी में आप थोड़ा गौर से देखेंगे तो वर्ल्ड नंबर करके एक ऑप्शन दिखने को मिलेगा, ये वाला। तो सिंपल आपको इस पर सेवन टाइम्स टाइप करना है लगातार, ध्यान रहे आपको एक सेकंड के अंदर लगभग चार पाँच बार टाइप कर देना है, जैसा कि हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं। जैसे हमने टाइप किया तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है कि your developer option has been enabled. उसके पहले आपको यहाँ पर पासवर्ड मांगा जा रहा है कि आप अपने फ़ोन का पासवर्ड डालिए। उसके बाद आपके फ़ोन में एक नया फीचर ऑन हो जाएगा जिसका नाम होता है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए हम यहाँ पर पासवर्ड डाल लेते हैं, उसके बाद आगे आपको दिखाते हैं। तो सिंपली पासवर्ड डालने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप जाएंगे तो यहाँ पर लिखा है कि डेवलपर हैज़ बीन इनेबल्ड। उसके बाद थोड़ा सा बैक करेंगे और आएंगे यहाँ पर नीचे, तो यहाँ पर अभी आप देख पा रहे हैं केवल एक अबाउट ऑप्शन दिखा रहा था और इसके जस्ट नीचे एक डेवलपर ऑप्शन का आ गया है। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसी में एक Show touch नाम का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। कहीं कहीं touch show भी लिखा रहता है, कहीं कहीं Show touch भी रहता है। तो सिंपल आप देख सकते हैं यहाँ पर शो टैप का ऑप्शन दिखने को मिल गया और हम इसे इनेबल कर दिए। अब आप देखेंगे हम जहाँ भी अपने स्क्रीन पर टच करें वो दिख रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पर टच किए तो आपको एक वाइट कलर का बिंदु टाइप में दिख रहा होगा। ठीक इसी तरीके से हम जिस भी एप्लीकेशन को यहाँ से खोलेंगे तो वहाँ पर आपको एक टच वाला ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इस स्लाइड को खोला तो यहाँ पर हम टैप कर रहे हैं तो ये जो टच का ऑप्शन है वो हमें दिख रहा है स्क्रीन पर। इस तरीके से आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डर को भी इस्तेमाल करेंगे तो ये जो touch show का ये सिस्टम है, touch show का setting है, वो आपके स्क्रीन पर दिखते रहेगा और आपको ये पता चलता रहेगा कि हम अपने स्क्रीन के किस भाग पर टच कर रहे हैं। तो दोस्तों कुछ यही मोस्ट यूजफुल सेटिंग्स थी जो कि हमने आपके साथ शेयर की। वीडियो का इसलिए कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए।